दोस्तो रानू मंडल नाम की इस महिला को अब पहचान बताने की जरूरत तो नहीं है फिर भी जानकारी के लिए बता दे कि ये वो ही महिला है जिनका रेलवे स्टेशन पर गाया हुआ गाना सोशल मीडिया पर भयानक रूप से वाइरल हुआ था और दोस्तो वो गाना तो शा प्याल कुछ भी नहीं तीरे मीरी कहारी है तीस जुलाई को फेस्बुक पर लता मंगिशकर जी का ये गाना जब रानु मंडल जी की आवाज में अपलोड किया गया तो रानु मंडल जी की जिंदिगी में कुछ ऐसा बदलाव आया जिसके बारे में रानु मंडल जी ने कभी सोचा भी नहीं था रानु जी का ये गाना जिस किसी ने भी सुना वो यही सोचने लगा कि काश इने हिंदी फिल्मों में गाने का मौका मिल जाए सोचल मीडिया कैसे किसी इंसान की जिंदगी बदल देता है इसका जीता जाकता उधारन रानु मंडल जी है दरअसल रानु मंदल जी को सोशल मीडिया से मिली पहचान के बाद मुंबई के एक रियलिटी शो सारे गामा कारवा में गाने के लिए बुलाया गया उनका मेक ओवर किया गया ऐसे ही सोनी एंटेटेंडमेंट चैनेल के रियालिटी शो सूपर सिंगर में भी इने बुलाया गया जहां हिमेश रेश्मिया ने इने अपनी फिल्म में एक गाना गाने का मौका दिया मूल रूप से पश्चिम बंगाल की रानु मंडल जी की बचपन में मुंबई चले जाने के बाद बाबुल मंडल से शादी हो गई थी मगर पती के देहांत के बाद रानु मंडल जी वापस पश्चिम बंगाल लोट आई लोटने के बाद पैसों के लिए लगातार सडकों पर और रेलवे स्टेशन पर गाना गाने लगी। तभी भीड में से एक सक्ष ने इनके गाने की रिकॉर्डिंग कर ली और सोशल मीडिया पर डाल दिया। उस सक्ष का नाम है अतिंद्र चक्रवर्ती। अतिंद्र चक्रवर्ती उस समय पश्चिम बंगाल के राना घाट इस्टेशन पर मजूद थे जहां रानुमंडल जी गाना गा रही थी। अतिंद्र ने यह वीडियो अपने फेस्बुक एकाउंट पर शेयर किया। इसके बाद जो हुआ उससे तो आप सब वाकी फिहो। वीडियो के वाइरल होने के बाद रानुमंडल जी को कई संगितकार और स्टेश शो करने वालों ने संपर करने की कोशिश की। रानुमंडल जी जिस समय हिमेश रेश्मिया के साथ गाना रिकॉर्ड कर रही थी उस समय उनके साथ इस्टूडियो में अतिंद्र भी मौजूद थे। अतिंद्र को खुद भी यकिन नहीं हो रहा था कि कैसे उनके एक वीडियो ने एक महिला की जिन्दगी बदल कर रहती। हिमेश रेश्मिया के आने वाली फिल्म हैपी हार्डी एंड हीर में रानुजी ने तेरी मेरी कहानी ये गीत गाया है। इस गाने के बाद रानुजी को मौका देने के लिए अतिंद्र ने हिमेश रेश्मिया का शुक्रिया अदा किया। इस वीडियो के वाइरल होने के बाद अतिंद्र लगाता रानुजी के संपर्क में रहे। पेशे से software engineer अतिंद्र राना घाट में ही रहते हैं एक वीडियो के कारण अब रानु जी की इस नई जिन्दिगी में खुशिया ही खुशिया है इसी वीडियो ने रानु जी को अपनी 10 साल से बिछडी बेटी से भी मिला दिया वीडियो देखने के बाद उनकी बेटी ने उनसे घर पर जाकर मुलाकात की इस पर रानु जी ने कहा कि ये मेरा दूसरा जनम है और मैं इसे बहतर बनाने की हर तरह से कोशिश करूँगी दोस्तो अतिंद्र जैसे शक्स जिसने इनका वीडियो बनाया और शिखर तक पहुचने में रानु जी की मदद की उनके लिए एक सलाम तो बनता है एक प्यार का नगमा है बोजो की रवानी है जिन्दगियों कुछ भी नहीं तेरे मेरी कहानी है